साथियों, क्वेश्चन नंबर एक है Word Sequence से, और इस प्रैक्टिस टेस्ट में आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो आपको हेल्प करेंगे अपकमिंग गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, चाहे आप तैयारी कर रहे हो NTPC के लिए, CPO के लिए, RPF के लिए, सभी एग्जाम के अंदर Word Sequence से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं और किस प्रकार से क्वेश्चन रहते हैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चलने वाला है। तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखना और क्वेश्चन को पहले खुद से जरूर अटैम्प्ट करना। अगर आपसे क्वेश्चन ना सॉल्व हो तो इसका मैं सोल्यूशन भी कराऊंगा, आप वो भी देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको छः शब्द दिए गए हैं, उनको आपको तर्कपूर्ण एवं अर्थपूर्ण क्रम में लगाना है। और आप देख सकते हो ये क्वेश्चन CHSL में पूछा गया था 2019 में, तो काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। और जो यहाँ पे हमें शब्द दिए गए हैं, जैसे कि देख सकते हो आप यहाँ पे संगठन में खाली पद, आवेदन प्राप्त करना, लिखित परीक्षा और साक्षात्कार करवाना, पदों के लिए आवेदन मंगवाना, चयनित उम्मीदवारों को नौकरी की पेशकश, नौकरी शुरू करना तथा नौकरी में प्रशिक्षण। तो आपको इन छह शब्द को अर्थपूर्ण क्रम में व्यवस्थित करना है। देखो किस प्रकार से होंगे। सबसे पहले ये देखा जाएगा कि संगठन में खाली पद हैं या नहीं है, तो सबसे पहले स्थान पर पहले वाला ही आ जाएगा कि संगठन में खाली पद हैं या नहीं हैं। अगर संगठन में खाली पद हैं तो पदों के लिए आवेदन मंगवाए जाएंगे, तो चौथा वाला दूसरे स्थान पर आ जाएगा। पदों के लिए आवेदन मंगवाने के बाद आवेदन प्राप्त हो जाएंगे, यानी कि एप्लीकेशन रिसीव हो जाएंगी, तो दूसरे वाला तीसरे पे आ जाएगा। और आवेदन प्राप्त होने के बाद लिखित परीक्षा होगी, इंटरव्यू होगा, तो तीसरे वाला चौथे स्थान पर चला जाएगा। इंटरव्यू होने के बाद चयनित उम्मीदवारों को नौकरी की पेशकश दी जाएगी, यानी कि ऑफर लेटर दिया जाएगा। और पेशकश के बाद नौकरी शुरू करना तथा नौकरी में प्रशिक्षण ट्रेनिंग देना छठे स्थान पर छठा चला जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से ये क्रम बनेगा। पहले पे पहला आ जाएगा, दूसरे पे चौथा, तीसरे पे दूसरा, चौथे पे तीसरा, फिर पांचवा, फिर छठा, कुछ इस प्रकार से ये क्रम बनेगा। और ये क्रम विकल्प ए में बन रहा है, तो ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो आपको बस ध्यान रखना है, क्रम व्यवस्थित के अंदर आपको Sequence को फॉलो करते हुए चलना है। और इस प्रकार के क्वेश्चन इजी होते हैं, फ्री के नंबर रहते हैं, बस आपको ध्यानपूर्वक क्रम व्यवस्थित करना होता है। ठीक है, तो इसी प्रकार के क्वेश्चन हम आगे लगाने वाले हैं, तो पहले आप जरूर खुद से अटेम्प्ट करना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर दो है और यहाँ पर हमें जगहों के नाम दे रखे हैं और उनको हमें व्यवस्थित करना है। देखो किस प्रकार से होगा। अगर आप देखोगे यहाँ पे हमें विश्व दे रखा है, मुंबई दे रखा है, गेटवे ऑफ इंडिया दे रखा है, एशिया दे रखा है, महाराष्ट्र दे रखा है और भारत दे रखा है। तो इनको हमें व्यवस्थित करना है। देखो किस प्रकार से होगा। गेटवे ऑफ इंडिया जो है किसके अंदर है? मुंबई के अंदर मिल जाएगा। मुंबई कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र कहाँ पर है? भारत में है।
भारत कहाँ पे है? एशिया के अंदर आता है। और एशिया कहाँ आता है? विश्व में आता है। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है। और जो इसका क्रम बनेगा, पहले पे तीसरा, फिर दूसरा, फिर पांचवा, छठा, चौथा, फिर पहला, कुछ इस प्रकार से इसका क्रम बनेगा और ये क्रम आपको विकल्प डी में मिल जाएगा। तो ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर तीन है और क्वेश्चन नंबर तीन के अंदर आपको ट्रैवलिंग संबंधित कुछ शब्द दिए गए हैं, उनको अरेंज करना है। और शब्द आप देख सकते हो, वापसी की यात्रा, यात्रा की व्यवस्था, होटल में ठहरना, भ्रमण करना, गंतव्य पर पहुंचना। तो ये पांच शब्द दिए गए हैं, इनको आपको अरेंज करना है। देखो किस प्रकार से अरेंज करेंगे। सबसे पहले आप यात्रा की व्यवस्था करते हैं, प्लानिंग करते हैं। तो सबसे पहले आपको दूसरे को लेना होगा पहले स्थान पर। जब आप यात्रा की व्यवस्था कर लेते हैं तो आप फिर गंतव्य पे पहुंचते हैं, जहां पे आपको घूमने जाना है, तो पांचवें वाला दूसरे स्थान पर आ जाएगा। और जब आप गंतव्य पे पहुंच जाते हैं, जो भी डेस्टिनेशन आपने डिसाइड डिसाइड किया है वहां पहुंच जाते हैं, तो फिर वहां जाने के बाद आप होटल लेते हैं, वहां पे ठहरते हैं, तो फिर होटल आ जाएगा। होटल में ठहरने के बाद फिर आप भ्रमण के लिए निकलते हैं, घूमने के लिए निकलते हैं, तो चौथे वाला चौथे पे चला जाएगा। और भ्रमण करने के बाद, घूमने के बाद वापसी की यात्रा करते हैं, तो पहले वाला पांचवें पे चला जाएगा। तो जो क्रम बनेगा दो पाँच तीन चार एक, ये क्रम बनेगा और ये क्रम विकल्प ए में बन रहा है, तो ऑप्शन ए वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इजी है, बस आपको ध्यान रखना है जो शब्द दिए गए हैं वो किससे संबंधित हैं। अगर आप इस चीज़ का आकलन कर लेते हैं तो बहुत ही आसानी से इस प्रकार के क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, और अगर आपको हमारी वीडियो ठीक लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करा करें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर चार है और क्वेश्चन नंबर चार के अंदर आपको Bank खाते संबंधित कुछ शब्द दिए गए हैं, उनको अरेंज करना है। शब्द आप देख सकते हो, आवेदन भरना, Bank खाता खोलना, आवश्यक दस्तावेज जमा करना, खाता बंद होना, पैसे जमा करना, निकालना। तो ये आपको पांच शब्द दिए गए हैं, इनको अरेंज करना है। देखो किस प्रकार से करेंगे। सबसे पहले आप आवेदन करोगे, अगर आपको Bank में खाता खुलवाना है तो आवेदन पत्र भरोगे। आवेदन पत्र भरने के साथ साथ आपको इम्पोर्टेंट दस्तावेज देने होंगे, डॉक्यूमेंट देने होंगे, तो दूसरे स्थान पर तीसरा आ जाएगा। जब आप आवश्यक दस्तावेज जमा कर देते हो तो आपका Bank खाता खुल जाता है, तो दूसरे वाला तीसरे स्थान में चला जाएगा। और जब आपका Bank खाता खुल जाता है तो आप इजीली पैसे निकाल सकते हो, डाल सकते हो। और अगर आप पैसे निकालते नहीं हो, डालते नहीं हो, कुछ नहीं करते हो, तो फिर आपका खाता बंद हो जाता है। तो इस प्रकार से Sequence बनेगा, पहला पहले स्थान पर आ जाएगा, फिर तीसरा आएगा, फिर दूसरा, फिर पांचवा, फिर चौथा, इस प्रकार से Sequence बनेगा। और ये Sequence आपको विकल्प बी में मिल जाएगा, तो ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इजी है, समझ आया होगा आपको। साथियों क्वेश्चन नंबर पाँच है, अच्छा क्वेश्चन है। और यहाँ पर जो हमें शब्द दिए गए हैं वो टेलीविज़न शब्द दिए गए हैं, जैसे टेलीविज़न की आवाज़ में खराबी, पुनः लुत्फ उठाना, मैकेनिक बुलाना, टेलीविज़न बनवाना और टेलीविज़न ऑन करना। तो ये पांच शब्द दिए गए हैं, इनको हमें अरेंज करना है। सबसे पहले हम टेलीविज़न खोलते हैं, यानी कि टीवी ऑन करते हैं। टीवी ऑन करने के बाद अगर उसमें कोई ख़राबी आती है, जैसे कि आवाज़ में ख़राबी आई, तो हम आवाज़ को ले लेंगे सेकंड स्थान पर। आवाज़ ख़राब आने पर हम मैकेनिक को बुलाएंगे, उसको दिखाएंगे, वो देखेगा, वो टीवी को बनाएगा। टीवी बनाने के बाद अगर वो ठीक हो जाती है तो उसको हम फिर से लुत्फ उठा सकते हैं। तो पाँचवें स्थान पर दूसरा आ जाएगा। तो यहाँ पे जो Sequence बनेगा वो बनेगा पाँच एक तीन चार दो। तो ये Sequence बनेगा और ये Sequence विकल्प बी में बन रहा है, तो ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर छः है और क्वेश्चन नंबर छः के अंदर आपको विवाह संबंधित गतिविधियां दी गई हैं, इनको अरेंज करना है। शब्द देख सकते हो, विवाह हॉल की बुकिंग, विवाह के दिन का निर्धारण, मेहमानों का आमंत्रण, विवाह उत्सव, आमंत्रण कार्ड छपाना। तो आपको दिए गए शब्दों को अरेंज करना है। तो देखो, सबसे पहले विवाह का दिन का निर्धारण किया जाता है, किस दिन शादी होने वाली है। विवाह का दिन निर्धारण होने के बाद विवाह के लिए जो हॉल बुकिंग होगी उसको देखा देखा जाएगा, उसकी बुकिंग की जाएगी। हॉल बुकिंग के बाद कार्ड छपवाए जाते हैं लोगों को बांटने के लिए। कार्ड छपने के बाद मेहमानों को आमंत्रण दिया जाता है, उनको कार्ड दिए जाते हैं और कार्ड आमंत्रण के बाद विवाह का उत्सव मनाया जाता है। तो कुछ इस प्रकार से Sequence बनेगा। पहले स्थान पर दो आएगा, फिर दूसरे स्थान पर एक, फिर पाँच, फिर तीन, फिर चार, ये Sequence बन जाएगा और ये Sequence विकल्प डी में बन रहा है, तो ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर सात है और क्वेश्चन नंबर सात के अंदर आपको परीक्षा संबंधित कुछ गतिविधियां दी गई हैं, उनको अरेंज करना है। जैसे कि अलार्म लगाना, प्रश्न पत्र हल करना, अलार्म की घंटी बजना, परीक्षा केंद्र पर पहुंचना, कपड़े पहनकर तैयार होना, उत्तर पुस्तिका लौटाना। तो यहाँ पर आपको छह शब्द दिए गए हैं, इनको अरेंज करना है। तो देखो किस प्रकार से अरेंज करेंगे। सबसे पहले हम अलार्म लगाएंगे, पहले स्थान पर अलार्म आ जाएगा। अलार्म लगाने के बाद अलार्म की घंटी बजेगी। अलार्म की घंटी बजने के बाद आपको तैयार होना पड़ेगा, तो कपड़े पहनकर तैयार होंगे। कपड़े पहनकर तैयार होने के बाद परीक्षा केंद्र पर पहुंचेंगे। परीक्षा केंद्र पहुंचने के बाद प्रश्न पत्र को हल करना चालू करेंगे और प्रश्न पत्र हल कर लेंगे तो आंसर शीट हम अपने एग्जामिनर को दे देंगे। तो कुछ इस प्रकार से अरेंजमेंट होगी। तो पहले स्थान पर पहला, फिर तीसरा, फिर पांचवा, फिर चौथा, दूसरा, छठा, इस प्रकार से Sequence बनेगा और ये Sequence विकल्प डी में बन रहा है, तो ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, कोशिश करना है पहले खुद से अटेम्प्ट करें, अगर आपसे ना सॉल्व हो तो उसके बाद ही आप मेरा लॉजिक देखें। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर आठ है और क्वेश्चन नंबर आठ के अंदर जो आपको शब्द दिए गए हैं वो कक्षा बारहवीं से आपको कॉलेज तक के एडमिशन के लिए यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनको अरेंज करना है और आप देख सकते हो किस प्रकार के शब्द हैं। कॉलेज में कक्षाओं में शामिल होना, नामांकन की मेरिट सूची में घोषणा, कॉलेज में नामांकन लेना, कॉलेज में नामांकन के लिए आवेदन करना, वार्षिक परीक्षा कक्षा बारहवीं, परिणामिक घोषणा कक्षा बारहवीं। तो इनको अरेंज करना है। तो सबसे पहले आप वार्षिक परीक्षा में शामिल होंगे। वार्षिक परीक्षा में शामिल होने के बाद आपके परिणाम घोषित किए जाएंगे। परिणाम घोषित होने के बाद आप कॉलेज के लिए आवेदन करेंगे। कॉलेज में आवेदन के बाद आपका नाम मेरिट सूची में आएगा और अगर आपका नाम मेरिट सूची में आ जाता है तो फिर आप कॉलेज में नामांकन कर सकते हैं। और कॉलेज में अगर आप नामांकन कर देते हैं तो फिर आपको कक्षा मिल सकती है, यानी कि आप पढ़ सकते हैं वहाँ पे। तो कुछ इस प्रकार से आपके शब्द अरेंज होंगे और जो Sequence बनेगा वो पाँच छः चार दो तीन एक ये Sequence बनेगा। और अगर आप देखोगे विकल्प सी के अंदर ये वाला Sequence बन रहा है तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। इसी प्रकार के क्वेश्चन थोड़े टफ होते हैं तो आपको ध्यानपूर्वक इस प्रकार के क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर नौ है और क्वेश्चन नंबर नौ में अगर आप देखोगे आपको बीमारी संबंधित कुछ शब्द दिए गए हैं तो इनको अरेंज करना है। और अगर आप शब्द देखोगे, दवा लिखना, पेट में दर्द होना, चिकित्सक से मिलना, चिकित्सक द्वारा रोग का निर्धारण, दवा समय पर लेना, दर्द से छुटकारा। तो यहाँ पर आपको छह शब्द दिए गए हैं, इनको अरेंज करना है। तो देखो किस प्रकार से करेंगे। सबसे पहले पेट में दर्द होगा और अगर पेट में दर्द होता है तो आप चिकित्सक के पास जाओगे, उससे मिलोगे। उससे मिलने के बाद वो आपके रोग का निर्धारण करेगा, किस प्रकार का आपका रोग है वो देखेगा। रोग निर्धारण के बाद वो आपको दवा लिखेगा, आपको दवा लेनी होगी। दवा लेने के बाद उसको आपको समय समय पर खाना होगा। तो पांचवें वाला आ जाएगा पांचवें स्थान पर। और जब आप दवा का कोर्स पूरा कर लेंगे तो आपको दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से Sequence बनेगा। सबसे पहले दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, फिर एक, फिर पाँच, फिर छः, इस प्रकार से Sequence बनेगा। और ये Sequence विकल्प सी में बन रहा है तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर दस है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और यहाँ पे जो हमें शब्द दिए गए हैं, एक कीट की जन्म से लेकर मृत्यु तक के Sequence को दे रखा है, तो उसको आपको अरेंज करना है। और यहाँ पे जो शब्द है आप देख सकते हो, प्यूपा दे रखा है, मृत्यु है, लार्वा है, तितली है, अंडा है। तो इसको अरेंज करना है। देखो किस प्रकार से प्रोसेस होता है। सबसे पहले अंडा आता है, अंडा आने के बाद उसमें लार्वा बन जाता है। लार्वा बनने के बाद वो फिर प्यूपा का रूप लेता है। प्यूपा का रूप लेने के बाद फिर वो तितली बनता है, यानी कि विकसित रूप आता है। और विकसित रूप तितली बनने के बाद उसकी मृत्यु हो जाती है। तो कुछ इस प्रकार से Sequence बनेगा, यानी कि पांचवा, तीसरा, एक, चार और दो, ये Sequence बनेगा। और ये Sequence विकल्प सी में बन रहा है तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और क्वेश्चन नंबर ग्यारह के अंदर आपको बचपन से बुढ़ापे तक के शब्द दिए गए हैं, उनको अरेंज करना है और आप शब्द देख सकते हो, बचपन दे रखा है, वयस्कता दे रखा है, इन्फेंसी दे रखा है, किशोरावस्था दे रखा है, बुढ़ापा दे रखा है। तो आपको अरेंज करना है। तो देखो सबसे पहले इन्फेंसी आती है, यानी कि भ्रूण होता है, उसके बाद बचपन आता है, बचपन आने के बाद वयस्कता आती है, वयस्कता आने के बाद किशोरावस्था आती है और किशोरावस्था आने के बाद बुढ़ापा आता है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तीन एक चार दो पाँच ये Sequence बनेगा और ये Sequence विकल्प सी बी में बन रहा है, तो ऑप्शन बी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इजी है, समझ आया होगा आपको। साथियों क्वेश्चन नंबर बारह है, इजी क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है। क्वेश्चन को ट्राई करना, सॉल्व करना और कोशिश करना है आपको इसका जवाब कमेंट में देने की। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर तेरह है, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है और यहाँ पर आपको पांच शब्द दिए गए हैं जो आपको एक खुशी की स्थिति बता रहे हैं, इनको अरेंज करना है। अगर आप शब्द देखोगे, एग्जामिन दे रखा है, एक्साइटेड दे रखा है, एक्सक्लेम दे रखा है, एग्जाम्पल दे रखा है, एग्जीक्यूट दे रखा है, तो इनको अरेंज करना है। तो सबसे पहले आप एग्जामिन करेंगे, एग्जामिन करने के बाद उसको एक्सप्लेन करेंगे, एक्सप्लेन करने के बाद आप उसको एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक तरीके से लिखेंगे, समझाएंगे। एग्जीक्यूट करने के बाद फिर आप एक्सक्लेम करेंगे कि हाँ ये ठीक चीज़ की है मैंने, तो आप एक्साइटेड यानी कि एक्सक्लेम हो जाएंगे। और एक्सक्लेम होने के बाद फिर आप एक्साइटेड हो सकते हैं कि हाँ ये चीज़ मैंने क्लियर कर ली है। तो कुछ इस प्रकार से ये शब्द अरेंज होंगे। तो पहले स्थान पर पहला आएगा, फिर चौथा, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर पांचवा, इस प्रकार से ये अरेंजमेंट होगी। और ये अरेंजमेंट विकल्प डी में है, तो ऑप्शन डी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है साथियों, क्वेश्चन नंबर चौदह है। क्वेश्चन नंबर चौदह आप लोगों के लिए होमवर्क है। इस क्वेश्चन को भी ट्राई करना, सॉल्व करना और कोशिश करना है आपको इसका जवाब कमेंट में बताने की। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। साथियों क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और क्वेश्चन नंबर पंद्रह के अंदर आपको मौसम संबंधित शब्द दिए गए हैं, इनको अरेंज करना है। अगर आप शब्द देखोगे, गर्मी दे रखा है, सर्दी दे रखा है, मानसून दे रखा है, बसंत दे रखा है, शरद दे रखा है, तो इनको अरेंज करना है। तो सबसे पहले बसंत आता है, बसंत के बाद गर्मी आती है, गर्मी के बाद मानसून आता है, मानसून के बाद शरद आता है और शरद के बाद सर्दी आ जाती है। तो इस प्रकार से इसकी अरेंजमेंट होगी, यानी कि सबसे पहले चौथा आएगा, चौथा के बाद पहला, तीसरा, पांचवा, दूसरा, इस प्रकार से अरेंजमेंट बनेगी और ये अरेंजमेंट विकल्प सी में बन रही है, तो ऑप्शन सी वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो साथियों यहाँ पर हमने Word Sequence से टॉप 15 क्वेश्चन कवर कर लिए हैं। आपको ध्यानपूर्वक पूरे क्वेश्चन लगाने हैं, सारे क्वेश्चन आपको प्रीवियसली मिलेंगे और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन हैं। इसी प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, तो आपको ध्यानपूर्वक पूरा प्रैक्टिस टेस्ट लगाना है।
और भी इसी प्रकार की वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन क्लिक कर सकते हैं ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।